नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी इटारसी के एक सरकारी हॉस्पिटल में काम करने वाले ऑर्थोपेडिक और फॉरेंसिक एक्सपर्ट सुनील मंत्री की है। उस हॉस्पिटल में आने वाले पोस्टमार्टम को भी वही देखा करते थे। पोस्टमार्टम एक्सपर्ट होने के कारण उनको इंसानी शरीर को खोलने या कहें टुकड़े करने का सबसे अच्छा तरीका पता था। साथ ही ऑर्थोपेडिक एक्सपर्ट होने के नाते उन्हें हड्डियों का भी पूरा आइडिया था। ये कहानी 2018 की है। सुनील मंत्री रिटायरमेंट के करीब थे। सुनील मंत्री की वाइफ की डेथ 2017 में हो चुकी थी। सुनील मंत्री की वाइफ अपने घर से ही एक बुटीक की दुकान संभालती थी, जिसके लिए उन्होंने रानी नाम की महिला को एज अ हेल्पर रखा हुआ था। doctor साहब ने वाइफ की डेथ के बाद भी उस दुकान को चालू रखा और दुकान संभालने की ज़िम्मेदारी पूरी तरह से रानी को दे दी। रानी का पति था वीरेंद्र पचौरी। पचौरी को अपनी वाइफ रानी और doctor साहब पर कुछ शक होने लगा था। उसने रानी का मोबाइल ठीक करवाने के बहाने उसमें कॉल रिकॉर्ड करने का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया। अब पचौरी, doctor सुनील और रानी की कॉल रिकॉर्डिंग रोज सुनता। कॉल पर doctor और रानी आपत्तिजनक बात किया करते थे। पचौरी ये रिकॉर्डिंग को लेके doctor के पास गया। doctor रिकॉर्डिंग को सुनकर घबरा गए। उनकी हॉस्पिटल होशंगाबाद और इटारसी में बहुत इज़्ज़त थी। वो नहीं चाहते थे कि ये सब बात बाहर आए। पचौरी भी doctor का डर भांप गया और बात यहीं रफा दफ़ा करने के लिए पैसों की मांग करने लगा। doctor ने पैसे दे दिए, पर पचौरी का लालच बढ़ता गया। वो आए दिन पैसे मांगने लगा। पचौरी के पास काम भी नहीं था। उसने दबाव बनाकर doctor के यहाँ ही driver की नौकरी भी शुरू कर दी। doctor लगभग सात लाख पचौरी को दे चुके थे और उनको समझ आ रहा था कि ये पचौरी अब उनका पीछा कभी नहीं छोड़ेगा। एक बार पचौरी ने doctor साहब से दांत में दर्द होने की शिकायत करी और कुछ दवा मांगी। doctor साहब को यह मौका बिल्कुल सही लगा। उसने पचौरी को नींद का इंजेक्शन लगा दिया। पचौरी के बेहोश होने के बाद doctor उसे बाथरूम ले गया और वहाँ उसका गला काटकर उसे मार दिया।
doctor ने पूरा प्लान पहले से ही बना रखा था। वो पहले ही दो बड़े ड्रम भरकर एसिड यानी कि तेजाब ला के घर में रख चुके थे। doctor जानता था कि डेड बॉडी को डिस्पोज करना सबसे बड़ी चुनौती होती है। उसे पता था कि इंसानी शरीर को गलाने के लिए कितनी मात्रा में और कितने कॉन्सेंट्रेशन का H2SO4 उसे चाहिए होगा। H2SO4 काफी स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। सही कॉन्सेंट्रेशन का H2SO4 लोहे तक की शक्ल बिगाड़ सकता है। H2SO4 जमा करना इतने बड़े फॉरेंसिक एक्सपर्ट के लिए कोई मुश्किल बात नहीं थी। doctor ने अब पचौरी की लाश के टुकड़े करके एसिड वाले ड्रम में डालना शुरू किया। वो टुकड़े बिल्कुल छोटे रखते ताकि टुकड़े एसिड में बहुत ही आसानी से गल जाएं। ऐसे ही लगातार तीन दिन तक रोज शाम को हॉस्पिटल से वापस आने के बाद बाथरूम में लाश के टुकड़े करते और एसिड में डालते जाते। पर doctor साहब एक गलती कर गए थे। उन्होंने उस दुर्गंध के बारे में पहले से नहीं सोचा था जो एसिड में बॉडी गलने से पैदा होती है। यह स्मेल बहुत ही बदबूदार थी, जिसने आसपास के लोगों का जीना भी मुश्किल कर दिया था। चौथे दिन पड़ोसियों ने doctor के घर से लगातार आ रही बदबू की शिकायत पुलिस में कर दी। पुलिस उनके घर आई। doctor के घर का दरवाजा तोड़ा गया। पुलिस अंदर गई तो doctor बाथरूम में उस समय भी लाश काट ही रहे थे। ये लिटरली रंगे हाथों पकड़ना हो गया। doctor के हाथ और कपड़े खून से लाल, उनके हाथ में लाश काटने का औजार और जमीन पर आधी कटी हुई लाश। उस समय doctor लाश की जांघ को काट रहे थे। पुलिस ने बाद में पचौरी की वाइफ रानी से भी पूछताछ करी। रानी को तुरंत doctor के घर बुलाया गया था। अपने पति की कटी हुई लाश देखकर भी रानी पूरे कंट्रोल यानी कि संयम में थी। इसके बाद पुलिस को उसके भी इस हत्याकांड में doctor के साथ मिले होने का शक हो गया। पूछताछ के बाद पुलिस ने इस हत्याकांड को doctor और रानी की मिलीभगत माना और उनके खिलाफ केस अभी लोअर कोर्ट में चल रहा है। लाश के ज्यादातर टुकड़े ड्रम में गल चुके थे। पुलिस ने काफी मशक्कत के बाद कुछ टुकड़े एसिड से बाहर निकाले थे। एसिड से लगातार धुआं निकल रहा था, इसलिए पुलिस भी डर रही थी कि कहीं गलती से भी एक बूंद उन पे गिर गया तो क्या होगा। डेड बॉडी के सारे टुकड़े तो नहीं मिल पाए, पर जो टुकड़े मिले उनका साइज देखकर पुलिस ने अपनी रिपोर्ट में 500 टुकड़े किए जाने की बात लिखी। पुलिस को यह भी शक है कि कहीं doctor ने खुद ही तो नहीं 2017 में अपनी बीवी की हत्या करी थी। कोर्ट में इसका भी सच सामने आने की उम्मीद है।
तो ये थी कहानी जिसमें रिटायरमेंट के करीब के जाने माने doctor पहले हवस और बाद में अपनी इज्जत बचाने के चक्कर में इतना संगीन जुर्म कर बैठे। आज की कहानी में बस इतना ही। कहानी अपने दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करें और मेरे पॉडकास्ट को सब्सक्राइब भी करें। मैं हर हफ्ते आपको कम से कम तीन कहानियां देता रहूंगा। आप भी सब्सक्राइब और शेयर करके मेरा उत्साह बढ़ाते रहिए। धन्यवाद।